जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel vap study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हम मैथ पढ़ रहे हैं। मैथ में हमारा mensuration चल रहा है। mensuration में हमने पिछले जो पीछे वाला जो लेक्चर था उसमें आपको समचतुर्भुज और समलंब बेस क्वेश्चन कराए थे। आज हम कुछ उससे आगे बढ़ेंगे। आज जो हमारा नया टॉपिक होगा, आज हम आपको Circle यानी वृत्त के जो वृत्त है उस पर बेस क्वेश्चन जो अब तक पेपर में काफ़ी बार रिपीटेड हुए हुए हैं उनको कराएंगे। वृत्त का पूरा कंसेप्ट आपको समझाएंगे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बढ़ते हैं कंसेप्ट की ओर। आज जो हम पढ़ेंगे, हमारा जो टॉपिक है क्या है, वृत्त यानी Circle. ठीक है जी, वृत्त हमने आपको बताया था क्या होता है, इसकी डेफिनेशन भी, इसके फॉर्मूले भी हमने आपको अच्छे से लिखा दिए थे। कुछ मैं मतलब फॉर्मूले वगैरह तो ये सब कुछ करा दिए थे। आज थोड़े से कुछ एडवांस चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, आप उनको समझो, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन पर आएंगे। देखो, सबसे पहले तीन चार टॉपिक है, इनको समझ लेना। सबसे पहले हम जैसे कोई तीन वृत्त दे दिए हमारे Circle और तीनों बाहर से एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं। ठीक है जी, इस तरीके से ये तीन वृत्त है, ये तीनों एक दूसरे को बाहर से स्पर्श कर रहे हैं। तो जो इनके द्वारा ये परिपथ वाला जो क्षेत्र है, इसका हमें क्षेत्रफल निकालने के लिए यानी कि इसकी वैल्यू निकालने के लिए काफ़ी बार क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं, इसका जो बेसिक फॉर्मूला है मैं आपको वो भी बता दूंगा और वो फॉर्मूला कैसे आता है वो भी बताते हैं। देखो जी, हमने मान लिया ये Circle है, ये इसका केंद्र है, ये इसका केंद्र है और ये इसका केंद्र है। ठीक है जी, और ये इसकी त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक आर हो गई, इसी प्रकार इसकी त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक आर हो गई। ये इसको मैंने यहाँ मिलाया और इसको यदि मैं इस तरीके से मिला दूँ इसके केंद्र पर, तो ये भी रेडियस हो गई, ये भी रेडियस, ये भी और ये भी। तो इस प्रकार जो इसके अंदर ये ट्रायंगल बनता है, तो एक सम, ये कौन सा ट्रायंगल होता है, एक समबाहु त्रिभुज होता है हमारा, यानी कि जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हो। यानी भुजाएं क्या है हमारी, यदि मैं इसको नाम दे दूँ ए बी और सी, ये त्रिभुज हो गया हमारा ए बी सी। ठीक है जी, जो त्रिभुज ए बी सी है ये कैसे त्रिभुज है, ये त्रिभुज है समबाहु त्रिभुज। ठीक है जी, और तो इसका जो हमें निकालना है, इसका ये वाली वैल्यू निकालनी होती है, तो ये कैसे आता है इसको समझो।
यदि मैं इस वाले त्रिभुज में से जो समबाहु त्रिभुज ए बी सी है इसमें से मैं ये वर्तों के जो चापखंड है, ये वाला जो चा, ये वाला चाप का क्षेत्रफल, ये वाला और ये वाला, यदि इसको घटा दूँ तो हमारा ये आ जाएगा बीच का, तो यही तो होता है। देखो हम कैसे करते हैं इसका सिंपल सा, अगर मैं मान लूँ ए बी की वैल्यू यहाँ पे ए बी, ए बी कितना हो जाए आर और आर कितना यानी टू आर, तो यही तो हो गया ए बी। ए बी कितना हो गया आर और आर टू आर. यदि मैं इसको पूरे को क्या मान लूँ, ए मान लेता हूँ, ठीक है, भुजा पूरी ए मान लो, ये टू आर रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो समबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, इसका का एरिया क्या होता है रूट तीन बटे चार गुना भुजा का स्क्वायर, यही तो होता है जी, यानी कि रूट तीन बटे चार। भुजा क्या है हमारी ए बी, ए बी क्या है हमारा यानी टू आर, इसका स्क्वायर कर लो, ये हो जाएगा हमारा इस तरीके से इंटू ये क्या है हमारा, ये हो जाएगा चार आर स्क्वायर, चार से चार कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से रूट तीन आर स्क्वायर हो गया, ठीक है जी। ये हमारा समबाहु त्रिभुज ए बी सी का जो एरिया आया कितना है रूट तीन आर स्क्वायर. इसी प्रकार आगे हम क्या करेंगे, जो ये चापखंड है इनका क्षेत्रफल निकाल लो। चापखंड का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, चापखंड का क्षेत्रफल होता है हमारा थीटा अपॉन तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यही तो होता है जी, थीटा अपॉन तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. अब समबाहु त्रिभुज है ए बी सी समबाहु त्रिभुज है, तो समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है, साठ डिग्री का। भाई ये भी साठ का होगा, ये भी साठ का होगा, ये भी साठ का, तभी तो हमारा क्या होगा, ये समबाहु त्रिभुज होगा, क्योंकि तीनों समबाहु त्रिभुज का मतलब क्या होता है, तीनों भुजाएं बराबर हो और तीनों कोण साठ साठ डिग्री का हो, यही तो होता है। तो यहाँ पे थीटा कितना आ गया हमारा, साठ बटे तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर, ये इससे कट जाएगा कितनी बार, छः बार, यानी यहाँ से कितना आ गया हमारा pi r square upon six, यही तो आ गया हमारा pi, pi r, pi r square upon six, यानी कि एक जीरो से छः चंग छत्तीस। अब क्या करेंगे हम, समबाहु त्रिभुज में से इस वाले जो समबाहु त्रिभुज का एरिया आया है इसमें से इस वाले एरिया को घटा दो, तो इस वाले जो ये वाला, ये वाला भाग है, इस वाले भाग का हमें मान निकल आ जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, यदि मैं यहाँ पे लिखता हूँ कितना, root three r square minus root three r square minus pi r square upon six, यही तो होगा। यहाँ से क्या करेंगे हम, आर स्क्वायर दोनों में से कॉमन आ जाएगा हमारा, इनके root three minus pi upon six into R square, ये इसका फाइनल रिजल्ट आ जाता है। इस तरीके से हम इसको निकाल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये होता है हमारा। तो दोस्तों देखो ये तो हमने क्या किया, ये हमारा मैंने यहाँ पे एक ही, एक जो एक ही खंड है इस वाले का मान लिया, लेकिन खंड पूरे कितने हैं, इसका भी एक है, इसका भी एक है, इसका भी एक है, तो टोटल कितने हो गए, एक करे एक दो तीन। तो क्या करेंगे हम इसमें यहाँ पे तीन से भी तो मल्टीप्लाई कराएंगे, क्योंकि तीनों का, तीनों जो हमारे तीन खंड ही तो बनते तीन वृत्त में, भाई इसका ये वाला, इसका ये वाला और इसका ये वाला, तो इसमें तीन की मल्टीप्लाई भी कराएंगे तो जो फाइनल आंसर आएगा वो यहाँ से ये आ जाएगा हमारा क्या, यानी तीन से कट जाएगा दो बार, कितना हो जाएगा रूट तीन R square minus pi R square upon two. यहाँ से अब आर कॉमन ले लेंगे तो कितना root three minus pi upon two, ये इसका फाइनल आंसर आता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि इस तरीके का जो भी हमारा कोई तीन Circle दे देंगे और बाहर से वो एक दूसरे को क्या कर रहे होंगे, स्पर्श कर रहे होंगे, तो जो उनके बीच में ये वाला गैप बनता है इसका मान यदि हमें निकालना है तो हम इस तरीके से उसका मान निकाल सकते हैं। ठीक है जी, जो ये डायरेक्ट आप इस फॉर्मूले में रख लो या इस तरीके से आप कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आगे अब देखो नेक्स्ट इसका जैसे एक और कंसेप्ट आता है। तो दोस्तों वहाँ तक आपको समझ आ गया होगा, यानी जो हमने बताया था ये तीन वृत्त है इस प्रकार, ये जो एक दूसरे को बाहर से स्पर्श करते हैं, और ये वाला जो भाग का हमें इसका मान निकालना होता है, इसका मान क्या आ जाता है हमारा, यानी कि two root three minus pi, ठीक है जी, upon two into A square या आर स्क्वायर। जो ए, ए की वैल्यू क्या आती है हमारी, ए था हमारा ए बी के बराबर, यानी कि जो क्या था भुजा थी पूरी। ठीक है जी, ये आप इसको याद रखना। अब आता है नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है हमारा दूसरा, ये तो तीन वृत्त है, यदि हम इस प्रकार चार, तो अब आता है हमारा चार वृत्त। यदि चार वृत्त हो और वो क्या कर रहे हो, बाहर से एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हो, ये इस प्रकार। ठीक है जी, तो जो ये वाला भाग होगा इस वाले भाग का मान क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछे जाता है। तो इसका भी इसी तरीके से, अब मैंने आपको ये बताया इसका कंसेप्ट पूरा, इसको भी हम इसी तरीके से निकाल सकते हैं। जैसे ये इसका केंद्र, ये इस तरीके से इन वृत्तों का केंद्र हो गया। एक केंद्र से जो परिधि पर लाइन मिलती है उसको त्रिज्या बोलते हैं, ये त्रिज्या। इसी प्रकार ये यहाँ से यहाँ तक मिला दी, ये भी त्रिज्या, ये इस वाले वृत्त की और ये इसकी, इसी प्रकार ये और ये, यानी ये भी आर, ये रेडियस हो गई ना। अब देखो जी, इसको यदि आप नाम देना चाह रहे हो नाम दे दो, ए बी सी और डी, यानी कि ए बी सी डी एक क्या बन गया, वर्ग बन गया। वर्ग क्यों बन गया, क्योंकि सबकी भुजा क्या है, बराबर है। ए बी भी टू आर है, बी सी भी टू आर है, और जी हमारा डी सी भी टू आर है, और डी ए भी कितना है, टू आर है। ये वर्ग बन गया। यदि मैं इस वर्ग के क्षेत्रफल में से इनके समकोणीय चाप, जो हमारा समकोणीय चाप खंड है, इसका क्षेत्रफल घटा दूं तो ये हमारा भाग आ जाएगा। कर लो जी, यानी कि जो वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल माइनस, अब देखो चाप खंड कितने हैं, एक दो तीन चार, यानी कि चार गुना सम समकोणीय चाप खंड का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो करो कैसे करेंगे भाई, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, भुजा का स्क्वायर, भुजा यानी कि ए बी, ए बी का स्क्वायर या बी सी का या सी डी का या डी ए का, क्योंकि सारी भुजा क्या है इक्वल है, माइनस चार गुना समकोणीय चाप का क्षेत्रफल, समकोणीय चाप का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, ये हो जाएगा। अब देखो एक चीज भाई, एक दो तीन और चार, ये चार चाप खंड मिलके टोटल एक वर्त बना देंगे नहीं भाई, एक इसका एक भाग ये, एक भाग ये, एक भाग ये, एक भाग ये, तो चारों मिलके क्या कर देंगे, पूरा एक वर्त बना देंगे। तो पूरे चारों का क्या हो जाएगा, पूरा वर्त बना देंगे तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, यही तो हो जाएगा हमारा पाई आर स्क्वायर. और और अपॉन में फोर करना पड़ेगा भाई, फोर इसलिए किया, ये तो आप इसको सब चार यहाँ पे लगा दे तो चार भागे हो गए, या डायरेक्ट इसको इन च-, मतलब जो ये पूरा बनता है इसको ऐसे लिख सकते हैं, चार से चार भी कट जाता है, या इसको पूरा को आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, पूरा क्या बन गया हमारा पाई आर स्क्वायर, इस तरीके से भी आप लिख सकते हो, मर्जी है आपकी। ये चार बाई ये इस तरीके से, ठीक है जी, ये इससे इससे फिर भी कट जाता है। तो यहाँ से क्या आ गया हमारा, ए बी का square minus four sorry pi R square, ये इसका रिजल्ट आता है हमारा। इस तरीके का जो भी हमारा क्वेश्चन आएगा तो उसका पूछ लेगा ये छायांकित भाग का मान क्या होगा, तो क्या आ जाएगा, भुजा का square minus pi R square. R क्या है त्रिज्या, भुजा क्या है हमारी, ये जो वर्ग की भुजा होगी। ठीक है दोस्तों, अब आगे आते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पर। नेक्स्ट कंसेप्ट क्या था हमारा, ये आप इनके स्क्रीनशॉट लेते रहो और ये याद रखने हैं आपको इनके, फिर क्योंकि इन पे सीधे सीधे हम आपको क्वेश्चन कराएंगे और फिर हम इतना लंबा ना करके सीधा फॉर्मूले में इसमें जो होगा उसको ही मतलब वैल्यू पुट करके आंसर निकालेंगे।
आगे आता है हमारा, जैसे कोई हमारा अर्धवृत्त दे दिया, ये हमारा अर्धवृत्त है इस तरीके से, ठीक है जी। ए बी इसका क्या है, व्यास है। यदि इसके अंदर, इसके अंदर हम छोटे-छोटे ये वृत्त बना देते हैं इस तरीके से, ठीक है जी। ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, ये इसका हमने केंद्र मान लिया यहाँ पर, यानी यहाँ से यहाँ तक क्या होगी इसकी त्रिज्या, और ये यहाँ से यहाँ तक भी इसकी क्या होगी रेडियस। यदि मैं इसको आर मान लेता हूँ, इसको भी आर, ठीक है जी, ये इसकी आर, और इसके ऊपर एक हमने ये स्मॉल आर रेडियस का एक Circle बना दिया। तो हमें क्या आता है, इस स्मॉल आर रेडियस की वैल्यू निकालनी होती है। इस तरह के क्वेश्चन हमारे पेपर में काफ़ी बार आ चुके हैं। तो इसकी जो ये हमारी रेडियस होती है, तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है हमारा यानी A B upon six. A B क्या है हमारा पूरा व्यास है अपॉन सिक्स, ठीक है जी। ए बी यानी कि क्या हो जाएगा हमारा, ए बी व्यास, व्यास को क्या होता है त्रिज्या का दो गुना अपॉन सिक्स, इससे इसको काट देंगे कितना तीन, यानी कि आर बटे तीन। तो इस तरीके के जो कंसेप्ट होगा हमारा एक दो तीन चार, यदि किसी अर्धवृत्त में ये यानी कि टोटल अगर इनको मैं लगाऊं तो दो, दो वृत्त बनेंगे ना अभी, एक आधा ये आधा ये एक आधा ये आधा ये, तो कितने हो जाएंगे दो। और इस पूरे में एक हमारा बड़ा Circle है स्मॉल आर रेडियस का, तो यदि हमें इस स्मॉल आर रेडियस की वैल्यू निकालनी है तो उसका क्या फॉर्मूला, जो बड़े वाले अर्धवृत्त की त्रिज्या होगी इसको तीन से भाग कर दो, उसका डायरेक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है जी। इस तरीके से आप इसको याद रखना। ये तो हमारा मतलब चार के लिए था, मतलब दो वृत्त के लिए था पूरे। यदि इससे ज़्यादा आ जाए तो उसका भी एक, उसको कैसे करेंगे, सपोज that जैसे हमारा ये हो गया, ये अर्धवृत्त बनाया हमने इस तरीके से, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि इस तरह बहुत सारे आ जाए और फिर ये ऊपर इस तरीके से ही ये हमारा Circle बन जाए, ठीक है जी। इसकी रेडियस are हो तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, कितने भी हो तो इसका फॉर्मूला आप अच्छे से इसको याद रखना, क्या होगा, R into R is equal to N into capital R upon two N plus one, ठीक है जी। यहाँ पे एन क्या है, एन है हमारा इन छोटे जो ये वृत्त है इनकी संख्या, जो इनसे जो ये अर्धवृत्त में से मिलकर बने वृत्तों की संख्या क्या है हमारी, एन हो जाएगी। आर क्या है, अर्धवृत्त की त्रिज्या, ठीक है जी, और ये स्मॉल आर ये सब पूरे वाले वृत्त की त्रिज्या, इनको आप याद रख लेना। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एन क्या है हमारा, एन है त्रिज्या पर वृत्तों की संख्या। और कैपिटल आर क्या है हमारे, बड़े वृत्त की, बड़े वृत्त की त्रिज्या। ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लो, आगे फिर हम आपको आगे बताएंगे कुछ और, मतलब इसके जो इससे रिलेटेड है उनको देखो। आगे आता है हमारा, जैसे कोई दो वृत्त दे दिए ये इस तरीके से, ठीक है जी, और दूसरा वृत्त इसको स्पर्श कर रहा है ऐसे, और इ-, इस तरीके से, और इनके जो यहाँ से इनको एक हमारी टेंजेंट होती है, यानी कि स्पर्श रेखा इनसे स्पर्श होते हुए जा रही है इस तरीके से। तो जो यहाँ पर हमारा वृत्त बनता है एक तीसरा वृत्त, ठीक है, छोटा, हमेशा इस वाले वृत्त की रेडियस पूछी जाती है। यदि मैं इसको सी मान लेता हूँ, चलो जी ठीक है, तो इस छोटे वृत्त की त्रिज्या क्या होगी ये हमसे पूछा जाता है। इसकी हमने ये वृत्त ए हो गया, ये वृत्त बी हो गया, ये वृत्त हमने सी मान लिया। हमने इसकी रेडियस यहाँ से यहाँ तक क्या मान ली, ए, इसकी रेडियस हमने मान ली बी। तो हमसे क्या पूछा जाएगा कि छोटे वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। तो इसका जो फॉर्मूला बनता है क्या होता है हमारा, one upon under root C equal to one upon under root A plus one upon under root B. आप इसको ऐसे ही डायरेक्ट याद रखना, ठीक है दोस्तों। इस तरह के क्वेश्चन आपको काफ़ी बार मिलेंगे पेपर में आए हुए। इस पे बेस में देखो आपको एक क्वेश्चन भी करा देता हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब देखो क्वेश्चन पे आते हैं हम। क्वेश्चन हमारा कुछ इस प्रकार है, यानी एक आयत दे दिया ये, इसमें एक वृत्त हमारा इस तरीके से यहाँ तक हो गया और एक वृत्त ये इस तरीके से इनको स्पर्श कर रहे हैं, ठीक है जी, इनको स्पर्श कर रहे हैं। और ये तीसरा वृत्त है हमारा ये वाला जो इसको स्पर्श करता है, उसकी रेडियस हमने कितनी दे दी, सी है। और ये यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू सात दे दी, और यहाँ से यहाँ तक की भी कितनी दे दी, सात, और ये भी कितनी पूरी सात, यानी कि एक आयत बन गया चौदह बाई सात का। तो हमसे क्या पूछ लेंगे, हमसे पूछ लेंगे क्या, तो सी की वैल्यू निकाले, यानी कि छोटे वृत्त की त्रिज्या निकाले। तो देख लो अब ये भी पहले की तरह क्वेश्चन नहीं हो गया क्या जो मैंने समझाया था, भाई ये पूरा है इस तरीके से। यदि मैं इसका बस ये वाला भाग ले लेता हूँ इस तरीके से, ये आ गया भाग, तो ये जो ये वाली होगी ये भी इसकी त्रिज्या, ये इसी तरीके का तो बन गया, यानी कि एक चाप, एक चाप ये हो गया, एक चाप ये, ठीक है दोस्तों। तो ये भी एक पहले वाले कंसेप्ट पे क्वेश्चन हो गया हमारा। तो इसका क्या फॉर्मूला बताया था, one upon C is equal to one upon under root A plus one upon under root B, ये हमने आपको बताया था। अब देख लो इस वाले की त्रिज्या कितनी होगी हमारी सात, भाई यहाँ अगर मैं इसको केंद्र मानता हूँ तो यहाँ से यहाँ तक की इसकी रेडियस कितनी, सेवन, ऐसी इसकी कितनी होगी सेवन। <clears throat> हमें निकालने की इसकी है सी की वैल्यू, तो निकालो one upon under root C is equal to one upon under root seven plus one upon under root seven. <clears throat> दोनों का एलसीएम ले लिया रूट सेवन, यहाँ पे क्या हो गया हमारा वन प्लस वन यानी कि कितना हो गया, ये हो जाएगा हमारा टू रूट सेवन, यही तो होगा वन अपॉन रूट सी, यहाँ से आ जाएगा, यानी कि one upon root C is equal to two upon root seven. यदि मैं दोनों पक्षों का वर्ग कर दूं तो क्या आ जाएगा हमारा वन अपॉन सी, दो का वर्ग करेंगे चार अपॉन सात। अब सी की वैल्यू निकालनी, भाई यहाँ से ये इसके बटे में है, ये इसके बटे में है, तो सी की वैल्यू क्या करेंगे, दोनों को उल्टा कर दो, उल्टा कर देंगे तो सात बटे चार, यानी कि जो सी का मान होगा वो कितना आ जाएगा सात बटे चार। इस तरह के क्वेश्चन आते हैं पेपर में, जो बहुत बच्चों को ऐसे लगता है कि ये कितना यार कहाँ से आ गया, इस तरह के क्वेश्चन हम कहाँ से करें। तो इसका मैं आपको सीधे ही फॉर्मूले से आपको पहले समझा रहा हूँ अच्छे से, आप इनको इनकी प्रैक्टिस करना बार बार और इन क्वेश्चन को आप आराम से कर लोगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर। तो आगे क्या है हमारा, आगे इस तरीके का होता है, कोई मतलब कोई ट्रायंगल दे दिया, ठीक है जी, ये ट्रायंगल हो गया, इसके अंदर वृत्त बना दिए यानी Circle इस तरीके से, और इसकी रेडियस हमने आर वन मान ली, ये are to मान ली और ये हमारी आर थ्री होगी। तो जो हमारा यहाँ से रेडियस यहाँ पे पूछ लेगा तो आर वन की वैल्यू पूछ लेगा या are to की वैल्यू पूछ लेगा या आर थ्री की वैल्यू पूछ लेगा, इसी प्रकार ये आगे तक बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है जी। तो इसमें जो संबंध होता है वो संबंध क्या आता है हमारा, यानी कि जो are to की, यदि हमें are to की वैल्यू निकालनी है तो are two is equal to होता है under root R one into आर थ्री, ये इसका रिलेशन होता है। इसको मैं मतलब आपको प्रूफ करके बता नहीं रहा हूँ, बहुत बड़ा इसका प्रूवमेंट है यहाँ, मतलब आप इसको डायरेक्ट ऐसे याद रखोगे तो काम चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रूफ की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो इसको भी आप याद रखना। इनको सबका स्क्रीनशॉट लेते रहो और नोट करते रहो। तो दोस्तों ये टेबल आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। मतलब इसमें क्या अगर डायरेक्ट वैल्यू होगी कुछ जिसको मैं आपको याद कराऊंगा, उसमें जैसे अगर किसी वृत्त की रेडियस दे दी, उसकी परिधि पूछ ली, परिधि क्या होगी, उसका क्षेत्रफल पूछ लिया क्या होगा, तो आप उनको डायरेक्ट ऐसे ही याद रखना मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि वो हमें क्या होता है पेपर में टाइम बचाना होता है अपना। टाइम कैसे बचेगा, जो चीज़ हमें ज़्यादा से ज़्यादा याद होगी। तो आपको मैं एक चीज़ याद करा रहा हूँ, इसको आप डायरेक्ट याद रखना। ये होगी हमारी आर यानी रेडियस, सरकमफ्रेंस यानी परिधि और एरिया यानी क्षेत्रफल। यदि किसी वृत्त की जो त्रिज्या कितनी है, सात है, इस तरीके से पहले मैं रेडियस लिख देता हूँ, फिर यहाँ पे सरकमफ्रेंस यानी कि परिधि हो जाएगी और फिर हमारा एरिया। <clears throat> सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, सात, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस और बयालीस। ठीक है जी। <clears throat> जो हमारी ये होगी परिधि क्या, चवालीस, एट्टी एट, इसके सामने ये, इसके सामने ये, इस तरीके से चवालीस। ठीक है जी, ये हमारी परिधि आ जाएगी। ये हमारी क्या आ गई, ये आ गई हमारी त्रिज्या, यानी कि सात। यदि रेडियस कितनी है हमारी त्रिज्या सात है तो उसकी परिधि कितनी होगी चवालीस, चौदह है तो अट्ठासी, इक्कीस है तो एक सौ बत्तीस, अट्ठाईस है तो कितनी हो जाएगी हमारी एक सौ छिहत्तर, पैंतीस है तो दो सौ बीस, बयालीस है तो दो सौ चौंसठ। अब आते हैं हमारा एरिया, एरिया यानी कि एक सौ चौवन, छः सौ सोलह, उसके बाद तेरह सौ छियासी, ये इसके सामने, ये इसका और ये इसका, और आगे ये आता है हमारा चौबीस चौंसठ, उसके बाद आएगा हमारा अड़तीस पचास, फिर आ जाएगा हमारा पचपन चवालीस। आपको ये बहुत अच्छे से टेबल याद होनी चाहिए यदि आपको अपने पेपर में टाइम बचाना है तो। इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है क्वेश्चनों में। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद होनी चाहिए। यानी कि देखो, चाहे आप करके देख लो, किसी वृत्त की त्रिज्या कितनी दे दी, सात दे दी, त्रिज्या कितनी है, सात है, तो हमें उसकी क्या निकालनी, यदि उसकी हमें परिधि निकालनी तो परिधि क्या होती है हमारी, परिधि होती है हमारी सरकमफ्रेंस यानी कि टू पाई आर. अब निकाल लो दो गुना बाईस बटे सात, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर कितनी है हमारी, आर है हमारी सात, तो सात से सात और ये बाईस दूनी चवालीस। तो आपको जो इतने मिनट यानी कि कुछ सेकंड का टाइम लगा है, आपको तीस सेकंड लगभग लग गई होगी तो उसको निकालने में। तो यदि आपको सीधा ये याद है तो तीस सेकंड हमारी बचेगी और वो आगे कहीं दूसरे क्वेश्चन में हम उसका यूज कर लेंगे इस समय का। तो इस तरीके से हम बहुत ज़्यादा इस टेबल को यदि आप याद कर ले तो अपना समय बचा लेंगे। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम आते हैं क्वेश्चन पर। अब आगे मतलब जो कंसेप्ट थे हमने आपको बता दिए हैं, आगे हम क्वेश्चन आपको कराएंगे। सबसे पहले हम बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। आपको पता है मैं सबसे पहले छोटे इजी वाले क्वेश्चन, फिर लेवल थोड़ा बढ़ाता बढ़ाता मतलब अपर लेवल तक ले जाता हूँ, जो अच्छे क्वेश्चन भी पेपर में हमारे आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम थोड़े छोटे छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल एक्स हो, वाई परिधि हो, जेड उसका व्यास हो, तो x upon y into Z का मान ज्ञात करें। यानी हमें वैल्यू निकालनी एक्स बटे वाई इंटू जेड, जबकि एक्स क्या दिया है वृत्त का क्षेत्रफल, वाई क्या दिया है परिधि, जेड उसका व्यास। करो जी कैसे करेंगे, हमें निकालना है एक्स अपॉन जेड। एक्स क्या है वृत्त का व्यास, सॉरी एक्स है वृत्त का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या होता है pi r square upon y क्या है परिधि, वृत्त की परिधि two pi r into Z क्या है उसका व्यास, व्यास क्या था त्रिज्या का दो गुना यानी कि टू आर. अब जो कटता है उसको काट लो, पाई से pi cancel, r into r क्या हो गया हमारा आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, यानी क्या बच गया वन अपॉन दो दूनी चार, यानी इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी एक बटे चार या वन रेशो फोर। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था, बस इनके हमें फॉर्मूले याद होने चाहिए थे, फॉर्मूले पे सीधे सीधा क्वेश्चन दिया था। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी वृत्त के एक खंड का क्षेत्रफल जिसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है तथा जो एक 3.5 सेंटीमीटर लंबे चाप द्वारा बना है, उसका हमें क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है जी, छोटा सा क्वेश्चन है, बिल्कुल फॉर्मूला बेस करो। क्या फॉर्मूला है, वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, हमें वृत्तखंड का क्षेत्रफल है तो निकालना, वृत्तखंड का क्षेत्रफल यानी एरिया क्या होता है हमारा, त्रिज्या गुना चाप की लंबाई बटे दो। एक फॉर्मूला ये होता है, एक हमारा जब एंगल दिया हो उसके लिए दूसरा होता है, जो पीछे हमने आपको पढ़ाया है। तो यहाँ पर हमें एंगल नहीं दिया है तो इस रूम में दिया तो इस रूम में इसका आंसर निकाल लेंगे। त्रिज्या कितनी दी है, पाँच गुना चाप की लंबाई three point five upon two, इससे इसको भाग करेंगे कितना आ जाएगा, ढाई, और two point five multiply by three point five, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हासिल बारह, पच्चीस तीन पचहत्तर, पचहत्तर और बारह कितने हो गए, पचहत्तर, पचहत्तर और बारह यानी कि बयासी, पचहत्तर जोड़ लो और बारह, बयासी हो गए ना। ठीक है जी, ये हो गया हमारा एट्टी, नहीं ये हो गए हमारे सतासी हो गए। और पॉइंट कितने के बाद, दो अंक के बाद, एक ये एक ये दो और दो ये, यानी इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। ठीक है दोस्तों, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी वृत्त की परिधि 11 सेंटीमीटर तथा वृत्त का वृत्त के एक त्रिज्या खंड के कोण की माप 60 डिग्री है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा? ये भी पहले भी हमने त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकाला था और इसमें भी। पहले में क्या था, हमारा चाप की लंबाई दी थी और त्रिज्या दी थी तो वो वाला फॉर्मूला लगाया था। इस बार हमें कोण दिया है तो कोण वाले फॉर्मूले से हम इसका मान निकालेंगे। तो क्या होता है त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल हो जाएगा हमारा, त्रिज्या खंड का जो एरिया यहाँ का कितना आ जाएगा, क्या होता है थीटा अपॉन तीन सौ साठ degree into pi r square. यही तो फॉर्मूला होता है हमारा, थीटा अपॉन तीन सौ साठ degree into pi r square. अब देखो क्वेश्चन में आर की वैल्यू तो दी नहीं है, लेकिन परिधि दी है। परिधि से क्या निकाल लेंगे हम, अपनी आर निकाल लेंगे। यानी परिधि क्या होती है हमारी, टू पाई आर. परिधि यही तो होती है वृत्त की परिधि। टू पाई आर की वैल्यू किसके बराबर दी है, ग्यारह के। यहाँ से क्या करेंगे हम, आर की वैल्यू निकालेंगे, यानी आर इधर ग्यारह बटे ये इसके क्यों आ जाएगा भाग में। पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात। तो यहाँ पे मैं रख सकता हूँ बाईस बटे सात। अब यहाँ पे सात बटे में तो यहाँ से कहाँ चले जाएगा, ये चले जाएगा ग्यारह के सात में, यानी कितना हो जाएगा ग्यारह गुना सात बटे दो गुना बाईस। ग्यारह से दो बार कट गया, ग्यारह दूनी बाईस, यानी सात बटे चार के आगे हमारी रेडियस की वैल्यू कितनी आ गई, सात बटे चार। अब इस फॉर्मूले में इसकी वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। थीटा की वैल्यू कितनी दी है, साठ बटे तीन सौ साठ गुना पाई। ठीक है जी, ये पाई, इसको पाई के रूम में रखना चाह रहे हो आप, पाई के रूम में रख लो, कितना ग्यारह बटे दो पाई भी रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर हमें पाई की आवश्यकता पड़ेगी पाई काट देंगे, अगर ऐसे रखना है तो ऐसे रख लो, मर्जी आपकी। आर कितनी आई है हमारी, सात बटे चार, इसका स्क्वायर है तो इसका भी दो बार गुना करा देंगे, यानी कि दो बार लिख लिया। अब बाई पाई क्या होता है हमारा, बाईस बटे सात। अब सात से सात कैंसिल, ये कट गया इतने छः बार, दो से कट जाएगा और ये ग्यारह, यानी कितना ग्यारह गुना सात बटे या दो चौक आठ, दो चौक आठ और आठ छंग अड़तालीस, यानी कितना हो गया हमारे ग्यारह सते सतहत्तर बटे अड़तालीस। ये क्या हो गया हमारे इसका एरिया, सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर में है ना, ये इसका सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर। ठीक है दोस्तों, तो त्रिज्याखंड का जो क्षेत्रफल कितना है सतहत्तर बटे अड़तालीस, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर। इसको आगे आप काट के लिख सकते हो तो लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों आगे क्वेश्चन है हमारा, किसी वर्त पहिए की त्रिज्या, वर्तीय पहिए की त्रिज्या 1.75 मीटर है, 11 किलोमीटर की दूरी तय करने में इसको कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, अच्छा है ये भी, इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं। तो देखो कैसे करेंगे, हमें क्या दिया है, पहिए की त्रिज्या दे दी, पहिया कैसा होता है वर्ताकार का, और 11 किलोमीटर की दूरी तय करने में इसको कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। चक्करों की संख्या क्या होगी, दूरी बटे <clears throat> परिधि, दूरी बटे वृत्त की परिधि, यही तो होता है हमारा चक्करों की संख्या। तो निकाल लो जी, सबसे पहले हमें त्रिज्या दी है, त्रिज्या कितनी दी है 1.75, हम यहाँ से परिधि निकाल लेंगे। वृत्त की जो परिधि होगी, वृत्त की परिधि क्या होती है टू पाई आर, यानी कि दो गुना बाईस बटे सात मल्टीप्लाई बाई one point seven five, इससे इसको भाग कर दो, सा ये हो जाएगा सात दूनी चौदह और सात पंजे पैंतीस, इससे इसको भाग करेंगे यानी कि आ गया हमारा चवालीस गुना जीरो पॉइंट टू फाइव, और जी इसके पच्चीस चौका सौ, पच्चीस चौका सौ, और जी सौ और दस, यानी ये हो गया हमारा ग्यारह, कितना ग्यारह मीटर। ठीक जी, क्योंकि दो अंक के बाद है पॉइंट है तो दो जीरो में कट जाएगी, कितना आ जाएगा ग्यारह मीटर। अब हमें निकालना क्या है चक्करों की संख्या, चक्करों की संख्या क्या होगी, चक्करों की संख्या यानी कि टोटल दूरी कितनी है ग्यारह किलोमीटर बटे परिधि, परिधि कितनी है ग्यारह मीटर। अब ये किलोमीटर में ये मीटर में, इसको दोनों को ये तो एक इसको किलोमीटर में बदल लो, ये इसको मीटर में। तो यदि मुझे इसको मीटर में बदलना तो एक हज़ार से क्या कर देंगे हम, भाग मल्टीप्लाई बाई ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, तो कितना आ गया, इतनी दूरी को तय करने में वन पॉइंट सेवन फाइव मीटर त्रिज्या वाले पहियों को कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे एक हज़ार। यही क्या है उसका आंसर। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छा क्वेश्चन है, आ जाता है पेपर में इस बार ऐसे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक पहिए वाले खिलौने का व्यास चौदह सेंटीमीटर है, तदनुसार पंद्रह चक्करों में कितनी दूरी तय करेगा। सेम पहले वाले कंसेप्ट का क्वेश्चन है, पहला जो फॉर्मूला था उसी पे करेंगे। तो ठीक है, आप इसका आंसर हमें कमेंट में करके बताइए क्या आंसर आएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, ये वीडियो को पॉज करो, पहले सॉल्यूशन करो, फिर इसका कमेंट करो, फिर उसके बाद आगे बढ़ना। ठीक है जी, इसका आ, हमें आंसर बताओ क्या आएगा कमेंट करके।
दोस्तों आगे क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, दो सकेंद्र वर्तों, जो हमारे जो सकेंद्र वर्त है, वर्त है दो, जिनकी परिधियाँ क्रम से अट्ठासी सेंटीमीटर और एक सौ एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर के बीच के वलय का क्षेत्रफल ज्ञात करें। यानी कि दो सकेंद्र वर्त क्या होते हैं, सकेंद्र वर्त वे वर्त होते हैं जिनका केंद्र एक ही हो। यानी कि ऐसे मैंने दो वर्त बनाए, एक वर्त ये हो गया और एक वर्त ये हो गया, ठीक है। इन दोनों का केंद्र क्या है, एक ही है। तो जो इनके वलय हो गया, यानी कि इस वाले भाग, जो ये वाला भाग है ना, इसका क्षेत्रफल हमसे पूछा गया क्वेश्चन में। देखो जी करते कैसे करेंगे, मैंने आपको टेबल लिखाई थी, टेबल का यू देखो कैसे होता है। अब यहाँ पे परिधि दे दी अट्ठासी और एक सौ बत्तीस। जब परिधि अट्ठासी होती है तो उस टाइम पे त्रिज्या क्या आती है हमारे चौदह, यही तो बताई थी मैंने। और जब परिधि कितनी हो एक सौ बत्तीस, तो रेडियस कितनी है हमारी इक्कीस। यदि आपने वो टेबल याद की होगी तो आप इसको इस तरीके से डायरेक्ट, मतलब ये हमें निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि पहले परिधि दी है फिर परिधि से त्रिज्या निकालो फिर दूसरे वर्त की त्रिज्या निकालो, ठीक है। तो हम डायरेक्ट इनका ऐसे ही यूज करेंगे। तो यानी कि छोटे वर्त मान लिया, छोटा वर्त ये है, इसकी जो रेडियस आ गई वो कितनी आ गई हमारी, यहाँ से आ गई चौदह। उसके बाद जो बड़ा है यहाँ से यहाँ तक की, इसकी कितनी आ गई हमारी इक्कीस, ठीक है जी। हमें इनके दोनों के बीच का क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। निकाल लो, यानी कि यदि मैं बड़े वाले क्षेत्रफल में से बड़े वाले वर्त के क्षेत्रफल में से छोटे वाले वर्त का क्षेत्रफल निकाल दूं, यानी घटा दूं, तो ये वाला मान आ जाएगा हमारा। निकाल लो, यानी कि pi capital R square minus pi small R square, pi दोनों में से कॉमन आ जाएगा हमारा, हाँ capital R minus small R, यही तो होता है। अब इनकी वैल्यू पुट कर दो, पाई ऐसी कैपिटल आर यानी कि जो बड़ा है वो कैपिटल ले लो, यानी कि इक्कीस का स्क्वायर माइनस चौदह का स्क्वायर। अब यहाँ पे ये हमारा A square minus B square का फॉर्मूला है, यानी जो एक बार जोड़ देते हैं एक बार घटा देते हैं, ये वाला A square minus B square बराबर होता है हमारा A plus B into A minus B, ये वाला फॉर्मूला का इसका हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। या डायरेक्ट आपको मतलब ऐसे भी कर सकते हैं, इनका स्क्वायर करो, स्क्वायर करके उसमें से इसको घटा दो, मर्जी आपकी जैसे भी करना। यहाँ पे छोटे छोटे तो आप इसको ऐसे, बाय चांस ऐसा होता है कि संख्या बड़ी बड़ी होती है, उनके हमें वर्ग याद नहीं होते, तो ये वाला फॉर्मूला लगा के आप आसानी से कर सकते हो। इसी प्रकार हम यहाँ पे भी कर लेंगे, यानी एक बार जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, यानी कि इक्कीस प्लस चौदह कितने हो गए हमारे, ये हो जाएंगे हमारे पैंतीस गुना, जब इसमें से इसको घटाएंगे कितना, सात। पाई क्या होता है हमारा बाईस बटे सात मल्टीप्लाई बाई पैंतीस गुना सात, सात से सात कैंसिल, अब कितना हो गया हमारा बाईस गुना पैंतीस, इन दोनों के मल्टीप्लाई बाईस पंजे कितना होता है एक सौ दस, जीरो हासिल ग्यारह, बाईस तिया छियासठ, छियासठ और ग्यारह कितने हो गए? सतहत्तर। ठीक है जी, तो इसका जो आंसर कितना हो जाएगा? सात सौ सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते थे। अब देखो यहाँ पे ये अगर आपको टेबल याद है तो इतना समय आप बचा लोगे बहुत ज़्यादा है। ठीक है, और सीधे से आंसर रखेंगे निकाल लेंगे। तो इसलिए मैंने आपसे पहले कहा है उस टेबल को आप बहुत अच्छे से याद कर लेना। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीचे दी गई नीचे दी गई <clears throat> आकृति में छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। मैं जो ये डायग्राम दिया है, यानी कि जो ये पार्ट है ना शेडो वाला, इसका हमें क्षेत्रफल बताना है, मतलब क्या होगा। ठीक है दोस्तों, क्षेत्रफल यानी एरिया इसका क्या होगा, बताओ क्या आंसर आएगा इसका कमेंट करके हमें। देखो हम कराते हैं आपको कैसे करेंगे। सबसे पहले ये देखो ये बन के आ रहा है यहाँ से यहाँ तक ए डी बी, ये वाला पूरा पोर्शन क्या है, ये हमारा भाई पूरा तो ये वर्त है। यदि इसको दो भाग में बांट दे तो अर्धवर्त हो जाएंगे, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, यानी कि ये वाला क्या हो गया हमारे एक अर्धवर्त है। यदि मैं इस अर्धवर्त में इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दूँ तो हमारा ये शैडो वाला पार्ट आ जाएगा, नहीं आएगा? आ जाएगा। अब देखो ये क्या दिया है, यहाँ से यहाँ तक ए है, यानी कि ये केंद्र से परिधि पर जो लाइन मिलती है उसको क्या, त्रिज्या, यानी कि ये भी त्रिज्या है भाई, ये यहाँ से यहाँ तक है तो ये भी ए होगी और ये भी ए हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब करते हैं, यानी कि सबसे पहले यदि मैं अर्धवर्त का क्षेत्रफल में से इस ट्रायंगल का क्षेत्रफल हटा दूं तो हमारा आंसर आ जाएगा। अर्धवर्त का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, अर्धवर्त का क्षेत्रफल, यानी कि पूरे वर्त को के क्षेत्रफल को यदि मैं दो से भाग कर देता हूं तो अर्धवर्त का आ जाता है। ये अर्धवर्त का क्षेत्रफल आ गया। और अब देखो त्रिभुज बन रहे हैं दो, एक ये वाला त्रिभुज है, एक ये वाला त्रिभुज, दो अलग अलग है। तो त्रिभुज ए सी बी और त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल। अब देखो जी ये भी ए है, ये भी ए है, यानी कि कैसे त्रिभुज बन गया, समद्विबाहु त्रिभुज, यानी जिसकी दो भुजाएं बराबर है, ऐसे इधर भी इधर भी, तो दोनों एक से, यानी कि दो गुना एक बटे दो, आधार गुना ऊंचाई, आधार क्या है हमारा ए, ऊंचाई क्या, सॉरी आधार ए है, ऊंचाई भी ए है, तो ये क्या हो जाएगा दो से दो कैंसिल, यानी कि ए ए ए स्क्वायर। ठीक है जी, और यहाँ पे अर्धवर्त का जो क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, और आर भी क्या है हमारी, आर की वैल्यू किसके बराबर है ए के, तो यानी हम इसको pi A square upon two भी तो लिख सकते हैं, ये हो जाएगा। अब इसमें से यदि मैं इसको घटा दूं, हमारे साइड वाला जो भाग है उसकी वैल्यू आ जाएगी, यानी कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो होगा हमारा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल यानी एरिया पाई ए स्क्वायर बटे दो माइनस ए स्क्वायर। दोनों में क्या कॉमन है, ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, तो यहाँ से pi upon two minus one centimetre square, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया क्या क्या हमने अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में से इन दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दिया, शैडो वाले भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। बहुत सिंपल सा था, ऐसे ही हम आगे क्वेश्चन करते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी वर्ताकार मार्ग के बाह्य तथा आंतरिक परिमापों का अनुपात तेईस अनुपात बाईस है। यदि मार्ग की चौड़ाई पाँच मीटर है, मार्ग की चौड़ाई कितनी पाँच मीटर है, तो आंतरिक वृत्त का व्यास ज्ञात करना है जी। ठीक है, क्वेश्चन देख लो, समझ आ गया होगा। करते हैं क्वेश्चन क्या दिया है, किसी वृत्ताकार मार्ग के बाह्य तथा आंतरिक परिमापों का अनुपात, परिमाप यानी परिधि का अनुपात दिया है। अब देखो जी, हमने बाह्य वाला पी वन मान लिया और आंतरिक पी टू, इस तरीके से हमने मान लिया इनकी वैल्यू। जो इनका रेशो दिया है कितना, तेईस बटे बाईस। एक चीज़ और याद रखना, जो परिमापों का अनुपात होता है वही क्या होता है, त्रिज्या का अनुपात। तो हम मैं डायरेक्ट यहाँ से कह सकता हूँ यही क्या हो जाएगा, स्मॉल यानी बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या और स्मॉल are हो जाएगा हमारे छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या। देख लो ये आता भी कैसे है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे पी वन क्या है हमारा बड़ा वृत्त और पी टू है छोटा वृत्त, यानी कि बड़े वृत्त का जो परिमाप है ये हो गया और छोटे वृत्त का ये हो गया, यानी कि दोनों कट जाते हैं, टू पाई से टू पाई, बचता क्या है कैपिटल आर और अपॉन स्मॉल are, यानी कि जो ये डायरेक्ट जो परिमाप का रेशो दिया है वो क्या होता है, वृत्त की त्रिज्याओं का अनुपात होता है। ठीक है जी, तो यहाँ से हमारा कैपिटल आर यानी त्रिज्याओं का जो रेशो आ गया कितना, तेईस अनुपात बाईस। आगे दे यदि मार्ग की चौड़ाई पाँच मीटर है, अब देख लो एक वृत्त ये रहा, एक वृत्त ये रहा, ठीक है जी, इसके ये स्मॉल are वाला हो गया, कैपिटल आर, जो इसके ये वाली वृत्त, ये वाले जो भाग की जो चौड़ाई दी है वो कितनी, पाँच मीटर दे रखी है, यानी कि यहाँ से यही तो है capital R minus small R की वैल्यू कितनी है पाँच, लेकिन यहाँ से कितनी आ रही है हमारी, तेईस में से बाईस घटाएंगे एक, यानी कि एक किसके बराबर है पाँच के, इसका कितने गुना, पाँच गुना। तो हमें क्या पूछा है, आंतरिक वृत्त यानी छोटे वाले की व्यास पूछा है, यहाँ से हमारे छोटे वाले की त्रिज्या आ जाएगी कितनी, बाईस गुना पाँच, बाईस पंजे एक सौ दस। अब हमें क्या निकालना था, व्यास। व्यास क्या होता है, त्रिज्या का दो गुना, यानी कि डी टू आर, यानी कि एक सौ दस गुना दो यानी दो सौ बीस मीटर।
ये क्या हो गया हमारा आंसर। एक अच्छा क्वेश्चन था छोटा सा, यानी कि आपको यहाँ से एक नए फॉर्मूले का पता लग गया। जो वृत्त का परिमाप का रेशो होता है वही वृत्त की त्रिज्याओं का रेशो के बराबर होता है। ठीक है दोस्तों, इसको आप अच्छे से याद रखना। ये क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो दोस्तों आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं, क्योंकि हमारे जो इस लेक्चर की लेंथ काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो हमारा मतलब सिस्टम अभी ऐसी ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो यहाँ तक कि आज यहीं पे समाप्त कर देते हैं। तो आप जो भी मैंने आपको क्वेश्चन बताए और जो कंसेप्ट बताए हैं उनको आप बहुत अच्छे से बार-बार उनकी प्रैक्टिस करना, घर पे इनको दो तीन बार लगाओ, जितने भी अब तक लेक्चर डाले उनकी बार-बार प्रैक्टिस करते रहो और घर में रहो, सेफ रहो, क्योंकि आपको पता है महामारी बहुत ज़्यादा फैल रही है। तो आप अपने घर में रहे, कुछ इंपॉर्टेंट काम है तभी घर से बाहर निकले। तो आगे मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ में। और हाँ, आप इस हमारे जो vap study point चैनल है इसको लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।